जिला स्वास्थे एवम परिवार कल्यान विभाग द्वारा जोनल अस्पताल मंडी के सीएमो सभागार में शुकरवार को पुलिस व स्वास्थे विभाग के अधिकारीयों के लिए मानसिक स्वास्थे देखवाल विशेपर एक दिवसीय प्रशिक्षण शीविर का आयोजिन किया गया, इस परशिक्षन शीविर में स्टेट मेंटल हेल्थ CEO डॉक्टर संजे पाठक द्वारा उपस्तित सवी अधिकारियों को मेंटल हेल्थ केर वो मेंटल हेल्थ केर एक्ट के वारे में विस्तरत जानकारी दी गई, इस मौके पर सेंट्रल जोन मंडी डी आईजी, मदुसूदन शर्मा भी विशेश रूप से उपस्तित रहे इस मौके पर स्टेट मेंटल हेल्थ के सीईओ डॉक्र संजे पाठक ने बताया कि मेंटल हेल्थ केर एक्ट 2017 को प्रादेश में लागू करने वर पुलिस और चिकित्सकों के बीच समर्वाय स्थापित करने के लिए प्रशिक्षन का आयोजन किया गया हमारा एक मेंटल हेल्थ केर एक्ट है जो कि 2017 में आया है और उस मेंटल हेल्थ केर एक्ट को जो इन्फोर्स करना है अपने स्टेट में के लिए मेंटा अधुरिश के बीच में उसके क्या क्वेशन्स क्वेशन क्या क्या है उन्हीं को लेके एक वर्क्शॉप में यहां प्लिज़ है वो और्गनाइज किया है यह स्टेटमेंटल एल्ट अथॉर्टे के जॉएंट एक वेंचर है जिसमें कि हम एक अवेर्नेस एकसराइज यहां पर कर जे गंभी सबस्या मेंटल इलनेस जो है वो बढ़ रही है क्योंक बढ़ रहे हैं तो मेंटल इल्नेस बढ़ रही है अब हमारे पास जो है वो एक पर सविदाया उन्हों को ट्रीट करने के वह बढ़ रही है अन्होंने बताया कि modern living life वो आधुनिक्ता के इस दोर में मानसिक बीमारियों में इजाफा हो रहा है लेकिन उसके साथ स्वास्ते विभाग में सुविधाओं में भी बड़ोतरी हो रही है पहले के समय प्रदेश में एक या दो ही medical college हुआ करते थे इनकी संक्या में भी बड़ोतरी हुई है स्वास्ते विभाग के चिकित सक आज के दोर में इन बीमारियों से निपटने के लिए पूरी तरह से शक्षम है जहां पर यह जो मेंटल हेल्थ केर एक्ट है उसकी प्रविजिंस पर डिसकुशन है और प्रैक्टिकली हमें क्या-क्या इशूज हमें आते हैं या किस तरह से दोनों जो डिपार्टमेंट्स इसमें लिंक्ट हैं या आपस में कैसे अच्छा कॉडिनेशन और समन्वे आपस में बना सके उस पर चर्चा की जा रही है साथ ही एडिक्शन और इससे संबंदित जो इशूज है और मेंटल हेल्थ डिसॉर्डर्स और किस तरह से जो इस सब्सक्राइब करते हैं उसको किस तरह से टैकल किया जाए उस पर बैतर और और अच्छा कारे जो करने में हमें हमें